नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने शुक्रवार को पार्टी कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कार्यकर्ताओं से कहा कि वे घर-घर जाएं और लोगों को भाजपा की साजिशों के बारे में बताएं। साथ ही उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी से सत्ता छीनने के लिए केस बनाकर बड़े नेताओं को फंसाने की कोशिश की जा रही है। केजरीवाल ने भगत सिंह का जिक्र करते हुए कहा कि उन्हें भी जेल जाने में दिक्कत नहीं है। उन्होंने पहली बार सार्वजनिक मंच से अपने इस्तीफे पर बात की और कहा कि वह इसे जूते के नोक पर लेकर चलते हैं। उन्होंने कहा कि अगले कुछ दिनों में जनता से पूछकर इसका फैसला किया जाएगा। केजरीवाल ने कहा, हमें सत्ता का लालच नहीं है। उनपचास दिन के बाद इस्तीफा नहीं देता। किसी ने मुझसे इस्तीफा मांगा नहीं था। दुनिया का पहला सी एम हूं जिसने अपनी मर्जी से उनपचासवें दिन के बाद इस्तीफा दे दिया था। इस्तीफा मैं अपने जूते की नोक पर लेकर चलता हूं। मुझे मुख्यमंत्री की कुर्सी का लालच नहीं है, लेकिन हमें यह देखना है कि हमें इनकी साजिश में नहीं फंसना। मुझे इस्तीफा देना चाहिए या जेल से सरकार चलानी चाहिए, इस पर मैं अलग-अलग लोगों से चर्चा कर रहा हूं। सारे विधायकों, पार्षद और वॉलंटियर से चर्चा की है। हम दिल्ली की जनता की मर्जी के बिना कुछ नहीं करेंगे। आप लोगों को दिल्ली में घर-घर जाकर जनता से पूछना है कि क्या करना चाहिए, जैसे हमने अट्ठाईस सीटें आने के बाद कांग्रेस से समर्थन के लिए जनता से पूछा था।
इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।